मैं वो कर हूँ, हाँ, जोकर हूँ, तुम्हारा बाप का नौकर हूँ, हाँ। इस तरह मैं उन्हें जो है ना नहीं तो सलाम कर पाया, नहीं तो प्रणाम कर पाया, नहीं तो हाय हेलो कर पाया। तो इसके लिए मैं जो है ना क्षमा चाहता हूँ और सॉरी शाहरुख साहब। पहले जो है टिकटॉक वगैरह जब था तो वहाँ पे हमारे मिलियंस में फॉलोवर्स थे, तो वहाँ से एंडिंग, और अगर ठीक ना हो तो वो दी एंड नहीं है दोस्तों, क्योंकि पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त, बाकी है। हम्म? शाहरुख साहब जो है मतलब थोड़ा सा वहाँ पे गुस्सा हो गए, ओह नो यार, मुझे जाना कहाँ है, हाँ कहाँ गए सब लोग? तो उनके जो बाउंसर थे वो आए और आने के बाद जो है शाहरुख साहब, सर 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 इस तरफ। अब आप किसी की इतने चाहत रखते हो जिनके याद में खो जाओ और उसके बाद जो है अ, उनको देख कर कुछ ना बोलो, सिर्फ उन्हें देख कर निहारते रहो, तो फिर क्या वो रिस्पेक्ट नहीं होगा? अरे मैं वो कर हूँ, हाँ जोकर हूँ, तुम्हारा बाप का नौकर हूँ। मुझे
जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं Public Prole Points और फिलहाल अभी हमारे साथ अब bihar के शाहरुख खान हैं और इनका हूबहू शकल शाहरुख खान से मिलता है, जिनको यहाँ पर पूरा भोज-, Bhojpuri नहीं पूरे भारत के लोग इनको जूनियर शाहरुख खान के नाम से भी जानते हैं। पहले सर आपका स्वागत है हमारे channel.
Thank you so much and बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। और इस चैनल के माध्यम से जितने भी लोग मुझे देख रहे हैं सभी को मेरा आदाब, प्रणाम, सलाम, सत श्री अकाल एंड नमस्कार दोस्तों। I am look like of SRK, actor of Bollywood, Mumbai and Bihar.
अच्छा, बिहार में आप रहते हैं और शाहरुख खान का हूबहू शकल कैसे, मतलब नेचुरल था या अचानक से ऐसा मतलब बदलाव आ गया?
अ, नहीं नहीं, नेचुरल था और कुछ बदलाव भी आया है।
अच्छा।
जैसे कि, अ, शाहरुख साहब को हम फोकस करते हैं, हर किसी का एक सपना होता है कि मैं एक स्टार बनूं, लोग मुझे पहचानें, लोग मुझे, अ, किसी भी नाम से जाने, किसी भी तरह से। लोग फेमस होने के लिए पता नहीं क्या-क्या करते हैं, किसी भी हद को क्रॉस कर जाते हैं, है कि नहीं? आजकल का, आजकल तो मैं देख रहा हूँ कि लोग फेमस होने के लिए, अ, इंस्टाग्राम पे एंड टिकटॉक्स वगैरह पे, मौज पे, जैसे जो भी ऐप अभी चल रहा है ट्रेंड में, तो उस सब पे जो है ना मतलब, अ, हर एक हदें पार करते हुए मैंने देखा है। अब उसको मैं खुलकर क्या बता सकता हूँ।
अच्छा, सबको यूँ तो सबको देख ही रहे हैं और आजकल बहुत विवाद में भी है, पूरा Bhojpuri इंडस्ट्री पे भी बहुत इस पे इसको लेकर के सवाल भी खड़ा हुआ है।
हम्म, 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 बिल्कुल, Bhojpuri पे सवाल है और बहुत सारी चीज़ें ऐसी है जो कि उसका विवाद हमेशा होता ही रहता है, लेकिन फिर भी वो चीज़ कंट्रोल में नहीं होता है। और कंट्रोल में होगा कैसे यार, क्योंकि उस चीज़ को बढ़ावा तो पब्लिक ही देती है ना।
बिल्कुल सही बात है। और अच्छा, एक, एक सवाल आपसे है कि आप शाहरुख खान की तरह दिखते हैं, है ना, तो आपको कब लगा ऐसा कि आप उसके उसके हूबहू उसकी तरह दिखते हैं और आपने उनके तरह का एक्ट भी शुरू कर दिया?
अ, जब मैं राजस्थान में हुआ करता था तो उस टाइम में जो है ना, अ, मुझे रियलाइज़ हुआ है, ऐसा लोगों ने फ़ील कराया कि शाहरुख शाहरुख किधर भी मैं जाता था, कहीं भी जाता था तो लोग जो है ना शाहरुख के नाम से मुझे कमेंट्स करते थे।
हालाँकि मैं शाहरुख को पहचानता नहीं था कि कौन है शाहरुख, ऐसा था। लेकिन फिर भी जो है ना लोग मेरे को शाहरुख नाम से ही बुलाता था, यार क्या है शाहरुख? तो एक बार टेलीविज़न चल रहा था घर पे, डर फ़िल्म एंड बाजीगर, ये सारी फ़िल्में चल रही थी। तो बच्चे लोग देख रहे थे, देखने के बाद बोले कि अरे शाहरुख खान का फ़िल्म चल रहा है ऐसा करके, मतलब मैंने बोला शाहरुख खान का, मैंने फटाक से वो नाम सुना और घर के अंदर भाग कर देखा, ओ शाहरुख यही है क्या, शाहरुख खान यही है।
अच्छा, उसके बाद आपको पता लगा कि शाहरुख खान ये है।
फिर जब है ना मैंने देखा तो देखने के बाद ऐसा लगा कि यार इनसे तो हमारा चेहरा काफ़ी जो है ना मतलब ऐसा लगता है कि सिमिलर है, समझे, सिमिलर दिख रहा था। तो ऐसा लगा यार शायद हो तो हो <laughs> यही शाहरुख खान है और इन्हीं का नाम से लोग मुझे बुलाते हैं।
अच्छा, और, और उसके बाद जिस तरह जब आपने शाहरुख खान का किया था तो एक्टिंग मतलब उनकी तरह आवाज़ कैसे निकाल लेते? पहले एक, एक सबसे पहले उनका एक डायलॉग बोल करके दिखा दिया उन्हीं के style.
Why not, why not, क्यों नहीं। तो उस टाइम जो है मुझे ऐसा फील हुआ कि I am Shahrukh, मतलब मुझे ऐसा फील हुआ कि इनके जैसा मैं देखता हूँ, मतलब थोड़ा सा। फिर पब्लिक क्राउड में जाता था, ढेर सारी मस्तीबाजी होती रहती थी, मैंने शाहरुख का मिमिक किया। एक दिन क्या हुआ कि मैं जो है ना अ, लेटा हुआ था और टेलीविज़न पे फिल्म आ रही थी अ, यस बॉस। तो यस बॉस मूवी वहाँ पे जो है हम्म, शाहरुख साहब के एक डायलॉग है, अ, मैं वो कर हूँ, हाँ जोकर हूँ, तुम्हारा बाप का नौकर हूँ, हाँ, इस तरह से। मैं बोला यार ये इस तरह से बोल रहे। तो मैंने जो है ना अ, इस तरह से करने का कोशिश किया, मैंने देखता हूँ मैं भी करके ऐसा। तो मैंने बोला अरे मैं वो कर हूँ, हाँ जोकर हूँ, तुम्हारा बाप का नौकर हूँ। मुझे ऐसा लगा यार मैं भी थोड़ा बहुत उनके जैसा बोल पा रहा हूँ। तो उस टाइम से फिर मैंने मिमिक करना सीखा शाहरुख साहब की।
अच्छा, और आप आज तक शाहरुख खान से मिले?
या मिला हूँ मैं, मैं उस मंगल दादा हैं जो कि मुंबई में रहते हैं और शाहरुख खान के वो जो है ना बहुत करीबी हैं शुरू से। जब अभी जो अरमान है जितना बड़ा, अरमान कितने उम्र से वो जो है ना शाहरुख खान के वैनिटी में पहले वो काम किया करते थे और वो अभी क्या है बहुत बड़े हो गए हैं, हमारे उम्र के हैं वो। तो उन्होंने बोला कि आप आ जाओ यहाँ पे, शाहरुख साहब की फ़िल्म की शूट चल रही थी महबूब स्टूडियो में। महेश भट्ट साहब थे, पूजा भट्ट थी और भी लोग थे जो कि एक्टर थे Bollywood के, हिंदी से जुड़े हुए सब। तो शाहरुख साहब को बोला गया कि आपका जो लुक लाइक है वो आपसे मिलने के लिए यहाँ पे आया है। तो उन्होंने बोला कि ठीक है, बैठने के लिए बोलो, से मिलता हूँ। भट्ट साहब जो है ना वैनिटी वैन से नीचे उतरे, उनसे मुलाकात हुई। मुलाकात होने के बाद जो है फिर फ़ोटोज़ वगैरह हुआ। भट्ट साहब ने बोला अरे क्या बात है, आज तो मैं स्टूडियो में दो दो SRK. उन्होंने बोला sir I am not real sir, मैं ओनली लुक लाइक हूँ सर, जूनियर। हाँ हाँ good looking, good looking, continue continue. उन्होंने थोड़ा सा पीठ पे ऐसे हाथ बोला, उन्होंने ठीक है अच्छा कर रहे हो, ऐसा कर। उन्होंने बोला thank you sir.
Shahrukh Khan से जब आप मिले थे तो उनकी आवाज़ में उनसे बात किए थे?
<laughs> नहीं नहीं, दरअसल क्या है शाहरुख साहब से हमारी बातचीत नहीं हो पाई थी क्योंकि जब शाहरुख साहब मेरे को बुलाए थे ना, तो नहीं नहीं उन्होंने बोला था कि मैं उनको बुलाता हूँ, उनको बैठने के लिए बोलो। तो मैं बैठा हुआ था, उनका वेट कर रहा था। वेटिंग में काफ़ी टाइम हो गया, मतलब मैं चार बजे गया था और उनका इंतज़ार करते करते वहाँ पे जो है ना समथिंग आठ बजने वाला था। तो मैं काफ़ी बोर हो रहा था। फिर मैंने देखा कि शायद लगता है कि यार मुझे जाना चाहिए सेट की तरफ। मैंने सोचा चलो सेट की तरफ थोड़ा बढ़ते हैं। जब मैं सेट की तरफ बढ़ा तो देखा कि लाइटमैन वगैरह जो भी प्रोडक्शन वाले लोग हैं सभी लोग वर्क कर रहे हैं और अंदर देखा कि शाहरुख साहब जो है ना एक चेयर पे बैठे हुए हैं और ऑरेंज कलर का उन्होंने सूट पहन रखा था। आईसीआईसीआई बैंक का जो है का वो है कलर, उन्होंने सूट पहन रखा था ऑरेंज कलर का। उन्होंने बोला, उनको पहचाना, देखा मैंने, देख करके खुश हो गया दिल मेरा। उसके बाद जो है ना मैं वहाँ से बाहर आया तो इस गेट, एक तो इस तरफ से गेट है, दूसरा गेट उस तरफ से। तो इस तरफ से मैंने देखा था, अब ऐसा राउंड करके मैं दूसरा गेट जो है ना उसका उस तरफ मैं अलग बैठ, मैं और एक आलम भाई हैं, जितेंद्र कपूर का डिज़ाइनर, <clears throat> जो कि एकता कपूर के जितने भी प्रोजेक्ट होते हैं उनमें जो भी डिज़ाइनिंग होती है वो सब का डिज़ाइनिंग वही करते हैं। मेरे ख़ास भाई जैसे फ्रेंड है, मतलब मित्र हैं, तो वो आलम भाई हैं। हाँ, मैं और वो दोनों गए थे वहाँ पे। आलम भाई हम दोनों खड़े थे, बात चल रहे थे। उतने में जो है ना वहाँ पे पैकअप हुआ सेट पे, देखे शाहरुख साहब निकले बाहर। शाहरुख साहब निकल के जो है ना चले आ रहे हैं। अब आते आते जो है अचानक मैं ऐसा खड़ा था और उनको देख देखा कि वो निकले हैं वहाँ से। तो मैंने ये सोचा कि शाहरुख साहब वहाँ से निकले हैं तो मुझे तो उन्होंने बुलाया था कि चलो इनको बैठने दो, मैं बुलाऊंगा। उनके बाउंसर लोग देखे थे मेरे को, ड्राइवर, तो बोले चलो ठीक है उनको मैं बुलाता हूँ। तो वो जो है उस टाइम <clears throat> खुद से चल के आ रहे, तो मुझे ऐसा लगा कि कहीं ये जा रहे हैं तो इनको रोकना टोकना मतलब डिस्टर्ब करना बेहतर नहीं है, अच्छा नहीं है। वो निकल के वहाँ से जाने लगे। उसके बाद मुझे क्या पता कि जिधर मैं खड़ा हूँ वहीं पे आएंगे वो। अब जैसा मैं यहाँ पे खड़ा हूँ तो वो चलते चलते बिल्कुल जो है ना यहाँ पे इस तरह से यहाँ पे आ गए। और मैं इस चीज़ को सोच करके मतलब नहीं उनको आ, मतलब हाय हेलो या सलाम या दुआ या प्रणाम नमस्कार कुछ भी नहीं किया। इसलिए नहीं किया क्योंकि मुझे ये समझ में आया कि वो अपने वर्क के मुताबिक निकले हैं तो मैं उनको रास्ते में रोक टोक ना करूं। ऐसा करके मैं सिर्फ चुपचाप उनको बैठ करके ऐसा मतलब खड़ा होकर के देख करके और फील कर रहा था कि यार जिस चेहरे को लेकर जिस चेहरे को लेकर मुझे लोग जानते हैं, पहचानते हैं, ढेर सारा सम्मान, प्यार, इज्जत मिलता है, आज वो चेहरा जो है मेरे सामने है और मैं उनको देख रहा हूँ। बहुत ही मतलब शिद्दत से मैं उन्हें देख रहा था और अचानक जो है वहाँ पे वो आए तो हमारा होश उड़ गया और मैं कुछ बोल नहीं पाया। I am shock. फिर जो है शाहरुख साहब जो है मतलब थोड़ा सा वहाँ पे गुस्सा हो गए। ओह नो यार, मुझे जाना कहाँ है, हाँ कहाँ गए सब लोग? तो उनके जो बाउंसर थे वो आए और आने के बाद जो है शाहरुख साहब सर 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 इस तरफ। वहाँ पे आलम भाई थोड़ा सा गलती कर दिया, उन्होंने शाहरुख साहब का हैंड को ऐसा पकड़ा और सर एक सेल्फी, बट क्या है कि शाहरुख साहब बोले no okay okay wait wait, उन्होंने गुस्सा हो गया वो। फिर मुझे ऐसा लगा कि शायद हमारी गलती की वजह से वो गुस्सा हो गए। तो अगर इस मैसेज के ज़रिए इस <clears throat> रिपोर्टिंग के ज़रिए अगर शाहरुख साहब तक हमारी आवाज़ पहुँचेगी तो उस दिन उनको जो है ना हमने अ, सिर्फ एक्साइटेड होकर के और ए, क्या नाम है मतलब खुशी में देखता रहा और उनके यादों में खो गया था और मैं उन्हें जो है ना नहीं तो सलाम कर पाया, नहीं तो प्रणाम कर पाया, नहीं तो हाय हेलो कर पाया। तो इसके लिए मैं जो है ना क्षमा चाहता हूँ और सॉरी शाहरुख साहब, बहुत बहुत सॉरी।
मतलब आ, <clears throat> कहीं ना कहीं ये भी थोड़ा सा इमोशनल हो गए कि जिस जिसके बहुत बड़े फ़ैन थे उनके पास गए जिनका ये कॉपी करके जिनको जिनके नाम से इनको जाना जाता था उनके पास जब गए तो नर्वस हो गए कहीं ना कहीं और बातचीत भी ढंग से नहीं कर पाए ना उनको रिस्पेक्ट दे पाए सही से।
नहीं नहीं, रिस्पेक्ट तो खैर तहे दिल से रिस्पेक्ट ही था वो, वो तो उनका रिस्पेक्ट ही था जो उनके यादों में खो करके उन्हें देख रहा था। अब आप किसी की इतने चाहत रखते हो जिनके याद में खो जाओ और उसके बाद जो है अ, उनको देख कर कुछ ना बोलो, सिर्फ उन्हें देख कर निहारते रहो, तो फिर क्या वो रिस्पेक्ट नहीं हुआ?
अच्छा, एक इसी पे एक गान एक डायलॉग था उनका।
वो अभिवादन होता है जो हम किसी को देख करके अ, प्रणाम करते हैं, सलाम करते हैं, है कि नहीं? वो एक अभिवादन होता है उसके सलामती के लिए दुआ करना। सलाम का मतलब हुआ कि आप जो है ना हमेशा अ, सलामत रहें, आप हमेशा खुश रहें, आपको कुछ ना हो। प्रणाम का मतलब भी यही होता है।
थोड़ा सा माहौल सीरियस हो गया है तो थोड़ा सा इसको चेंज करते हैं हम लोग।
<laughs> नहीं नहीं,
उनसे उन्हीं के डायलॉग में एक आ, उनका ओम शांति ओम का डायलॉग था। आ, था ना एक इतनी शिद्दत से मैंने तुम्हें पाने की कोशिश की उसी का है ना?
हाँ, या, या।
ये उसी को एक बार बोल दीजिए।
ये डायलॉग्स हमारा बहुत फेवरेट है और मुझे जब भी अवार्ड मिलता, अभी कोलकाता में हमने शो किया तो अवार्ड शो थी, पंचमुखी अवार्ड शो, शक्ति दादा ने मुझे अवार्ड दिया था, तो वहाँ पे मैंने यही डायलॉग बोला था। <clears throat> इतनी शिद्दत से मैंने तुम्हें पाने की कोशिश की है कि हर जर्रे ने आज मुझे तुझसे मिलाने की साजिश की है। कहते हैं अगर किसी चीज़ को दिल से चाहो तो पूरी कायनात तुम्हें उससे मिलाने की कोशिश में लग जाती है। आज आप सभी ने मुझे मेरी चाहत से मिलाया। Thank you, thank you very much. मैं आपका शुक्रगुजार हूं कि आपने मेरे ख्वाबों को यकीन में बदल दिया, इतना इतना कि I feel like king of the world. और आज, आज मुझे इस बात का भी एहसास हो गया कि हमारे जीवन में हमारी फिल्मों की तरह एंड में सब ठीक हो जाता है। हैप्पी इज एंडिंग. और अगर ठीक ना हो तो वो दी एंड नहीं है दोस्तों, क्योंकि पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त, बाकी है। हम्म?
बहुत बहुत धन्यवाद। अभी आपने देखा जिस तरह से हमारे साथ आ, bihar के शाहरुख खान और जूनियर शाहरुख खान के भी नाम से जाने जाते हैं और जिस तरह से इन्होंने अपनी पूरी स्टोरी बताई, फर्स्ट टाइम इन्होंने जिस वक्त शाहरुख खान से मिला था, फर्स्ट टाइम जब ये शाहरुख खान से मिले तो किस तरह से आ, मतलब उनको देखते रह गए और जो इनके अंदर की कमी थी उन्होंने आज इस चैनल के माध्यम से बताया भी। और फिलहाल अभी इतना ही अभी रखेंगे क्योंकि अभी बहुत सारे लोग हैं इनसे बातचीत करने के लिए। अच्छा, आखिरी में आपसे एक सवाल रहेगा कि आप कब से इतना सुर्खियों मतलब शाहरुख खान के हूबहू।
आ, उनके एक्टिंग में, उनके तरह हूबहू आवाज़ निकालने में, उनके तरह हूबहू दिखने में, इस नाम से कब आप चर्चे में आए?
देखिए हमारा जो है ना इंटरव्यू वगैरह तो अ, बहुत पहले से ही चलता ही आ रहा है और काफ़ी लोग मुंबई में जब मैं था तो वहाँ पे भी वहाँ से भी बहुत सारे इंटरव्यू हमारा गया है और राजस्थान में था वहाँ से भी इंटरव्यू वगैरह गया है, बिहार में कंटिन्यू जाते रहता है। लेकिन क्या अभी जो Patna में हम आए तो अ, एक फेसबुक पे एक चैनल वायरल है, वो शायद उसको मैं भूल रहा हूँ। उन्होंने हमारे यहाँ पे आके मेरा जो है ना इंटरव्यू लिया और उनका जो है ना मतलब कुछ मिलियन क्रॉस कर गया वो फेसबुक पे और वही यूट्यूब पे भी क्रॉस कर गया वो इंटरव्यू। तो वहाँ से क्या है पूरा बिहार एंड इंडिया पूरा वायरल हो गया ज़्यादा। लेकिन मतलब जानते तो लोग मुझे पहले से ही थे। ऐसा हाँ, पहले पहले जो है पहले जो है टिकटॉक वगैरह जब था तो वहाँ पे हमारे मिलियंस में फॉलोवर्स थे, तो वहाँ से भी लोग मुझे जानते थे और वहाँ से हमारा बहुत अच्छा अर्निंग भी था।
चर्चे में अच्छा, एक आखिरी सवाल ये रहेगा भाई,
अभी क्या इंस्टाग्राम वगैरह है तो यहाँ पे भी हमारा जो है ना जूनियर शाहरुख खान के नाम से इंस्टाग्राम पे हमारी आईडी है, I M S R K Sonu, ठीक है। <clears throat> और यूट्यूब चैनल हमारा है J R S R K blog के नाम से, तो आप लोग क्या है वहाँ पे भी जाके मुझे देख सकते हैं। और मैं आपसे थोड़ा सा रिक्वेस्ट करूँगा कि जो हमने नाम बताया है एक बार इस नाम को आप सुनकर J R S R K blog official आप थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर देंगे तो हमारे दर्शक हमें देख लेंगे और थोड़ा मुझे भी सपोर्ट मिल जाएगी।
बिल्कुल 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 बिल्कुल। अच्छा, एक आखिरी सवाल रहेगा आपका, जिस तरह से ये बाल है, आ, इस पे मतलब क्या रोज इस पे वर्क करना पड़ता है या नेचुरल ऐसा हो गया है?
नहीं नहीं, रोज़ इस पर वर्क करना पड़ता है क्योंकि इसमें जो है हम कभी ऑयल यूज़ नहीं करते हैं और अ, ये वर्क मतलब इसको जो है ना इसमें साबुन भी यूज़ नहीं करना होता है। किसी साबुन को अगर यूज़ करेंगे तो वो ख़राब हो जाएगा। सिर्फ इसमें हम शैम्पू यूज़ करते हैं और ना तो कोई कंडीशनर यूज़ करते हैं, नेचुरल है।
और फिलहाल आज के लिए इतना ही। आप देख रहे थे अभी हमारे साथ बिहार के शाहरुख खान और जूनियर शाहरुख खान के नाम से काफ़ी चर्चे में हैं और इन्होंने अपना पूरा स्टोरी बताया कि किस तरह से कहाँ से कब इनकी शुरुआत हुई और कब जा कर के अब यहाँ पर हमारे साथ पूरे बिहार में ही नहीं पूरे भारत में इनके प्रोग्राम होते हैं और इनको अवार्ड भी दिया जाता है कि बहुत जगह इनको सम्मानित भी किया जाता है। आप देख रहे हैं Public Prole Points और इस तरह की और भी कलाकारों की अपडेट्स को लेकर के वापस फिर से आपसे मिलेंगे। अभी चाहूँगा इजाज़त, तब तक के लिए जय हिंद।